हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे yes bank के बारे में। yes bank में आज एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, एकदम लेटेस्ट न्यूज़ है, कोई भी रिपीटेड न्यूज़ नहीं है। जब मैंने आज yes bank का शेयर प्राइस देखा तो उसमें एक अच्छा खासा उछाल आया हुआ था, तभी मुझे पता था कि इसमें कोई ना कोई न्यूज़ का सिलसिला आज फिर से देखने को मिलेगा और सेम सिनेरियो आपको यहाँ पे देखने को मिलने को देखने को मिला। और यहाँ पे आज एक बड़ी खबर निकल के आई है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, और जो मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में आपको कुछ बातें बताई थी वो भी काफ़ी हद तक सही होते हुए नजर आ रही हैं। तो आज की वीडियो आप प्लीज़ पूरा जरूर देखिए सो that आपको एक एक चीज़ की क्लैरिटी भी मिल जाए। इन्फॉर्मेशन अगर आपको वैल्यूएबल लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जल्दी से एक बारी मार्केट सिनेरियो के बारे में। आज यहाँ पे आपको मार्केट की क्लोजिंग यानी वीकली क्लोजिंग देखने को मिली थी और आज मार्केट पॉजिटिव साइड में क्लोज होते हुए नजर आया। करीबन एक परसेंट से भी ज़्यादा का मूवमेंट आपको इंडाइसिस में देखने को मिला है। 708 पॉइंट्स के साथ सेंसेक्स ने पॉजिटिव क्लोजिंग दी, निफ्टी फिफ्टी ने 205 पॉइंट्स की पॉजिटिव क्लोजिंग, निफ्टी बैंक में 774 टू परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट और वहीं मिड कैप में आपको 442 का पॉजिटिव साइड पे मूवमेंट देखने को मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ निकल के आती है। कुछ स्टॉक्स ऐसे थे जिनमें आपको अच्छी खासी तेजी देखने को मिली, जैसे कि NTPC, BPCL, power grid corporation और इंडसइंड बैंक। इनमें आपको साढ़े तीन परसेंट से लेके करीबन छः परसेंट के आसपास तक की तेजी देखने को मिली थी। तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी स्टॉक होगा तो आज अच्छा खासा आपको गेन देखने को मिला होगा। वहीं कुछ लूजर्स जिनमें आज आपको भयंकर गिरावट देखने को मिली, जिसमें आपको Hero MotoCorp, Tech Mahindra, SBI life insurance और सन फार्मा, जिसमें आपको करीबन करीबन आधे परसेंट से ढाई परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। तो ये तो रहा ओवरऑल मार्केट का सिनेरियो। अब हम बात करेंगे yes bank के बारे में। yes bank में आज एक बहुत अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला, करीबन 2.85% का पॉजिटिव साइड पे आज मूवमेंट दिखाते हुए नजर आया है। 12.65 यानी कि बारह रुपये पैंसठ पैसे पर आज की क्लोजिंग, बारह रुपये पच्चीस पर ओपन हुआ था, बारह रुपये सत्तर पैसे का हाई बनाया और बारह रुपये पच्चीस का ही आज का लो था। अब ये जो बारह रुपये पैंसठ पैसे की क्लोजिंग है, हो सकता है आपके पोर्टफोलियो में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो, क्योंकि ये जो डेटा है वो है गूगल का और ऐप पर थोड़ी बहुत क्लोजिंग आपको चेंज देखने को मिलती है। वहीं अगर हम बात करें आज के परफॉर्मेंस के बारे में, तो आज आपको यहाँ पे देखने को मिला है कि बारह रुपये पच्चीस पैसे का आज का लो था और बारह रुपये सत्तर पैसे का आज का हाई बना था, यानी कि एक अच्छे खासे लेवल पे चेंजेस देखने को मिले हैं।
और यहाँ पे आज आपको वॉल्यूम बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। सबसे अच्छी बात यह है कि वीकली क्लोजिंग आपको yes bank की पॉजिटिव नोट पर होते हुए नज़र आई है, यानी कि एक अच्छा खासा मूवमेंट आपको नेक्स्ट वीक में देखने को मिल सकता है। अब एक एक करके इंपॉर्टेंट बातों पर यहाँ पे हम नज़र डालेंगे। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, जब भी मैं आपको बोलता हूँ कि वीडियो प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिए, उससे मेरा मतलब ये होता है कि अगर आप वीडियो पूरा देखेंगे आपको पूरी बातें समझ में आएंगी कि आखिर मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या कहना चाह रहा हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग yes bank के बारे में कभी मैं पॉजिटिव बोलता हूँ तो बस यही सोचते हैं कि मैं उसको बाइंग की रिकमेंडेशन दे रहा हूँ, जबकि ऐसा मैंने अभी तक नहीं बोला है कि आपको फ्रेश बाइंग करनी चाहिए। मैंने बस आपको यही बोला है कि होल्डिंग्स हैं तो होल्ड करो और बेचने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरा ओपिनियन है और हमेशा से मैंने आपको फ्रेश पोजीशन बनाने के लिए हमेशा से ही मना किया है कि जब तक एआरसी की न्यूज़ ना आ जाए तब तक आपको यहाँ पे कोई भी फ्रेश पोजीशन नहीं बनानी है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर खबर क्या निकल के आई है। यहाँ पे स्क्रीन पर न्यूज़ आपके सामने है, SEBI lens on Nippon Life AMC Sikka over Yes Bank 81 bonds. यानी कि अगर आप देखोगे तो सेबी ने निप्पॉन लाइफ के एएमसी के जो सीईओ हैं सिक्का, उन पर अब नज़र बनाई है, उनसे इन्वेस्टिगेशन की है, क्योंकि यहाँ पर उनका कनेक्शन yes bank के 81 बॉन्ड्स के साथ निकलते हुए नज़र आ रहा है। बड़ी न्यूज़ yes bank के लिए पॉजिटिव है, लेकिन जो एएमसी है उसके लिए थोड़ी सी नेगेटिव है। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे as of December thirty first two thousand twenty one Nippon Life India's asset management was the sixth largest domestic fund house with the AUM at two point eight lakh crore. यानी कि अगर आप देखोगे, अगर हम 31 दिसंबर 2021 तक के बारे में बात करें तो जो निप्पॉन लाइफ का है वो आपको यहाँ पे sixth largest domestic fund house देखने को मिलेगा और एयूएम आपको यहाँ पे देखने को मिल भी रहा है। अब यहाँ पे पूरी बात क्या है उस पर थोड़ी थोड़ी सी अगर हम नज़र डालें तो समरी जो निकल के आती है वो ये है, The capital market regulator is also investigating whether the Reliance Nippon's investment in the lender's 81 bonds was influenced by the asset manager's former shareholder Anil Dhirubhai Ambani Group. यानी कि अगर आप देखोगे तो जो कैपिटल मार्केट रेगुलेटर हैं वो ये भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं कि जो रिलायंस के निप्पॉन इंडिया का इन्वेस्टमेंट था जो आपको 81 बॉन्ड्स में था, वो क्या सच में यहाँ पे जो अनिल धीरूभाई अंबानी है, मतलब उनका जो ग्रुप है उससे इन्फ्लुएंस हुआ था, यानी कि उन्होंने शेयर होल्डर को इन्फ्लुएंस किया था या फिर नहीं। यहाँ पे अगर आप आगे देखो, The SEBI is probing the alleged role of Sandeep Sikka, the chief executive of Nippon Life India Asset Management, in the fund house's 2500 crores investment in Yes Bank 81 bonds according to the three people aware of the development. यानी कि सेबी ने एक अच्छा खासा यहाँ पे जो इन्वेस्टिगेशन है वो स्टार्ट कर दिया है संदीप सिक्का पर, और यहाँ से जो 81 बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट किया गया था उसके क्या-क्या सिनेरियो थे, उस पर पूरी तरीके से एलिगेशन लगाए हैं और इन्वेस्टिगेशन करनी स्टार्ट कर दी है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो सिक्का का नाम आ रहा है वो कौन है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे Sikka was the CEO of the Reliance Nippon Life Asset Management when the fund houses invested in the Yes Bank's 81 bonds. यानी कि जब इस फंड हाउस ने yes bank के 81 बॉन्ड्स में पैसा लगाया था तब उस टाइम पे जो सिक्का है संदीप सिक्का, वो आपको यहाँ पे इसके सीईओ देखने को मिल रहे थे। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा बदलता हुआ नजर आ रहा है। आगे अगर आप देखें, Reliance Nippon Life Asset Management had one of the biggest exposure to the Yes Bank 81, यानी कि इन्होंने सबसे ज़्यादा निवेश किया हुआ है yes bank के 81 बॉन्ड्स में। The Anil Ambani led group has borrowed from the Yes Bank to the extent of over 12,000 crore, और यहाँ से इन्होंने करीबन 12,000 करोड़ तक का जो लोन है वो लिया था yes bank से। तो डेफिनेटली अब यहाँ से सिनेरियो काफ़ी हद तक बदलते हुए नज़र आ रहा है और डेली मतलब आपको ऑल्टरनेट डेज पर तो कोई ना कोई न्यूज़ देखने को ज़रूर मिल जाती है yes bank के बारे में, और मैं हर न्यूज़ को आपको अपडेट कर देता हूँ, चाहे वो पॉजिटिव न्यूज़ हो या फिर नेगेटिव न्यूज़ हो। तो डेफिनेटली यहाँ पे मैं अभी आपको फिर से यही बोल सकता हूँ कि थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा अगर आपने निवेश किया है। मैं आपको फिर से बता दूं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि yes bank में आपको फ्रेश पोजीशन यानी कि बाइंग करनी चाहिए। मैं आपको बस यही बोल रहा हूं कि अगर आपकी जो बाइंग लेवल है वो हायर प्राइस पे है तो डेफिनेटली आप होल्ड करो, ये उस लेवल को टच कर सकता है क्योंकि सिनेरियोज कुछ ऐसे बनते हुए नज़र आ रहे हैं। और फ्रेश बाइंग आपको तब करनी है जब इसमें एआरसी की एक अच्छी न्यूज़ आ जाए, उससे पहले बिल्कुल भी नहीं करनी। तो मैं जब भी कोई वीडियो बनाऊँ पूरा अगर आप देखोगे एक ही चीज़ की क्लैरिटी मिलेगी और वहाँ पे फिर आप सही से बातों को समझ पाओगे, रादर देन कि एक वर्ड आपने सुना और कमेंट में आपने बोल दिया कुछ भी नेगेटिव। तो आज की वीडियो में अगर आपको कुछ भी इंपॉर्टेंट लगा हो तो लाइक कर सकते हो, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा सो that आपको टाइमली अपडेट्स मिलती रहे। धन्यवाद।